नमस्कार दोस्तों, बीसी यानी Bollywood chaloge में आपका स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं शाहरुख खान की Movie पठान के उनचासवें दिन के box office collection के बारे में और उसी के साथ चर्चा करेंगे कि इस Movie ने Worldwide कितना collection कर लिया है। तो चलिए दोस्तों, बगैर किसी देरी के video करते हैं स्टार्ट। मैं हूं आपका साथी रोहित त्रिपाठी। देखा जाए दोस्तों, इस Movie ने अपने उनचासवें दिन भी 25 लाख रुपए की लमसम कमाई करी है और इसका total box office collection हो चुका है 540 करोड़ रुपए लगभग दोस्तों। वहीं अगर हम इस Movie की all over India gross collection के बारे में बात करें तो इस Movie ने ऑल ओवर इंडिया कमा लिए हैं अब तक छः सौ तिरपन करोड़ रुपए लगभग दोस्तों। वहीं अगर दोस्तों इस Movie के हम Worldwide collection के बारे में बात करें तो इस Movie ने Worldwide collection के मामले में एक रिकॉर्ड बना दिया है और इस Movie ने एक हज़ार करोड़ के ऊपर की कमाई करी है। जी हाँ दोस्तों, इस Movie ने एक हज़ार तैंतालीस करोड़ रुपए का लमसम box office collection किया है। देखा जाए दोस्तों तो ये शाहरुख खान की सबसे बड़ी Movie तो बन ही चुकी है, साथ में यशराज बैनर की भी अब तक के ये सबसे बड़ी Movie मानी जा रही है दोस्तों। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि शाहरुख खान की इस Movie के बाद उनकी जो आने वाली Movie है जवान और डंकी, क्या वो Movie भी इसी तरीके box office collection कर पाएंगी कि नहीं? कमेंट में हमें ज़रूर बताएं। हम आपके लिए ऐसी video बनाते रहेंगे। मिलते हैं हम अगली video में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।